दोस्तों, कंप्यूटर में एक सॉफ्टवेयर है excel है। मैं आपको रियल बता दूं, excel इतना बड़ा है कि excel सीखते सीखते ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन excel ख़त्म नहीं होगा। तो अगर आप excel यूज करते हैं तो excel में आपको जब भी कुछ नया सीखने को मिले तो आप सीख लीजिए, क्योंकि एक बार सीखने के बाद वो आपका ज़िंदगी भर काम आएगा। तो आज इस वीडियो के मैं आपको excel सिखाने वाला नहीं हूँ, ना ही मैं आपको excel पे कुछ काम करके बताने वाला हूँ। आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ, जिसके लिए लोग तड़पते हैं, excel पे डेली काम करते हैं, लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जो उनसे नहीं हो पाता और वो कहते हैं काश हमें कोई बता दे, तो उसे हम बोलते हैं टिप्स एंड ट्रिक्स। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूं excel के 10 टिप्स एंड ट्रिक्स, जिसे सीखने के बाद आप भी कहेंगे
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
तो excel में वो ट्रिक क्या है जानने के लिए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे हैं। और आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर दें। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। ट्रिक नंबर वन, दोस्तों excel में मेरे पास यहाँ पे एक डाटा है जिसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टेक्स्ट भी है, फिर इसके बाद नंबर है, फिर टेक्स्ट है, इसके बाद फिर दो नंबर है, फिर टेक्स्ट है, इसके बाद फिर तीन नंबर है। यानी कि एक ही कॉलम के अंदर टेक्स्ट भी है और नंबर भी है। तो इस वाले कॉलम के अंदर ऐसा कौन सा ट्रिक लगाया जाए कि जितने भी यहाँ पर टेक्स्ट दिए हुए हैं वो फिल्टर हो करके यहाँ पर टेक्स्ट वाले कॉलम में आ जाए और जितने भी नंबर यहाँ पे दिया हुआ है वो फिल्टर होकर के यहाँ पे नंबर वाले कॉलम में आ जाए। हम यहाँ पे कॉपी पेस्ट करेंगे, लेकिन कौन से तरीके से, देखिए आपको यहाँ पर सभी कॉलम को सिलेक्ट करना है, Keyboard से पेस्ट करना है कंट्रोल जी, आपके सामने यहाँ पर पहुंच जाएगा गो टू। नीचे आपको जाना है स्पेशल में और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कंस्टेंट से। इस पे क्लिक करने के बाद इसके अंदर यहाँ पे नीचे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, नंबर, टेक्स्ट, लॉजिकल्स और एरर से। हमें ओनली टेक्स्ट चाहिए तो यहाँ पे नंबर, लॉजिकल्स और एरर को मैंने अनचेक कर दिया। टेक्स्ट पे बाय डिफॉल्ट पहले से चेक है, अब कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे ओके करना है। तो ओके करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जितने भी टेक्स्ट दिए हुए हैं सभी यहाँ पे सिलेक्ट हो गए। अब यहाँ पे आप बड़े आसानी से कॉपी पेस्ट करके टेक्स्ट को फिल्टर कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया और जहाँ भी टेक्स्ट चाहिए वहाँ जा करके कंट्रोल वी से पेस्ट कर दिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सभी टेक्स्ट यहाँ पे फिल्टर होकर के आ गए। ऐसे ही यहाँ पे जितने भी नंबर दिए हुए हैं इसे भी फिल्टर करना है, तो आपको यहाँ पे सभी कॉलम को सिलेक्ट करना है, Keyboard से प्रेस करना है कंट्रोल जी। तो यहाँ पे गो टू ओपन हो गया, इसमें चला गया मैं स्पेशल में, फिर यहाँ पे कंस्टेंट्स पे क्लिक किया और इस बार हमें यहाँ पे लेना है नंबर। तो यहाँ पे टेक्स्ट, लॉजिकल और एरर को मैंने अनचेक कर दिया, नंबर बाय डिफॉल्ट इस पे क्लिक है और यहाँ पे कर दिया मैंने ओके। तो जितने भी नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं सभी सिलेक्ट हो गए। बस कंट्रोल सी से कॉपी करना है और जहाँ भी नंबर चाहिए वहाँ जा करके कंट्रोल वी से पेस्ट कर देना है। टेक्स्ट यहाँ पे कम और नंबर यहाँ पे ज़्यादा था तो सभी फिल्टर होकर के यहाँ पे एक बार में आ गए। तो आपने देखा ये कितने कमाल का ट्रिक है। ट्रिक नंबर टू, दोस्तों excel में ये एक डाटा है जिसके अंदर यहाँ पे कुछ एंट्री किया हुआ है। दोस्तों अगर मैं यहाँ पे इस एंट्री में से किसी एक रो को डिलीट कर देता हूँ, जैसे यहाँ पे ये जो पांचवा रो है इसे मैंने सेलेक्ट किया, राइट क्लिक करके इसे कर दिया मैंने डिलीट, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा सीएल नंबर है ये हमारा बेकार हो गया। चार के बाद यहाँ पे आ रहा है छः। तो हम चाहते हैं कि अगर हम किसी रो को डिलीट करते हैं तो जो हमारा सीएल नंबर वो ऑटोमेटिक अपडेट हो जाए। चार के बाद पाँच आना चाहिए, पाँच के बाद छः, चाहे हम बीच में से किसी भी रो को डिलीट कर दें। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सभी नंबर को यहाँ पर मैंने कर दिया डिलीट, और यहाँ पर जो पहला सीएल नंबर है इस पर क्लिक करके इक्वल टू और टाइप करना आपको row, bracket start bracket close और माइनस वन, बस इतना आपको टाइप कर देना है और इंटर करना है। इंटर करने के बाद यहाँ पर वन आ जाएगा, आपको सभी को सेलेक्ट करना है, कंट्रोल डी प्रेस कर देना है, तो सभी सीएल नंबर यहाँ पे आ गए। अब मैं यहाँ पे किसी भी एक रो को अगर डिलीट करता हूँ तो नंबर हमारा ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। जैसे यहाँ पे नौ नंबर रो है, इसे मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके राइट क्लिक किया और इसे कर दिया मैंने डिलीट। तो आप यहाँ पे सकते हैं एट के बाद यहाँ पे क्या आ रहा है नाइन है। अगर मैं यहाँ पे तीसरे रो को डिलीट करता हूँ, मैंने इसे सेलेक्ट किया, राइट क्लिक किया और इसे भी कर दिया मैंने डिलीट, तो तीन के बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक चार आ गया, तो जो हमारा सीएल नंबर है ये ऑटोमेटिक अपडेट हो गया। तो है ना कमल का ट्रिक है। ट्रिक नंबर थ्री, दोस्तों excel के अंदर आपने कभी कभी मोबाइल नंबर या कोई ऐसा नंबर आपने टाइप किया होगा जो 10 अंक से ज़्यादा है, जैसे 11, 12, 13, 14 या कितना भी हो। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कुछ कस्टमर के नाम दिए हुए हैं और मैंने यहाँ पे टाइप किया हुआ है पीएनबी बैंक अकाउंट का नंबर है जो कि 16 डिजिट का होता है। लेकिन दोस्तों जब मैंने अकाउंट नंबर यहाँ पे टाइप किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे अकाउंट नंबर पूरा यहाँ पे टाइप नहीं किया हुआ है, साथ में यहाँ पे लास्ट में सभी में प्लस 15 है, किसी में 16 है, किसी में 17 है, जबकि यहाँ पे हमें अकाउंट नंबर हमें पूरा कंप्लीट दिखाना है एक बार में। मैं आपको अलग से दिखा देता हूँ, आप किसी भी सेल में अगर आप 10 अंक से ज़्यादा नंबर टाइप करते हैं, देखिए 8 हो गया, 9 हो गया, 10 हो गया, देखिए 10 तो यहाँ पे ले लिया, लेकिन अगर मैं यहाँ पर दो नंबर और टाइप करता हूँ तो लास्ट में यहाँ पे आ जाएगा प्लस इलेवन। तो ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। आपको सभी नंबर को सेलेक्ट करना है जिसमें एरर आया हुआ है। इसके बाद आपको कंट्रोल वन की प्रेस करना है तो आपके सामने ओपन हो जाएगा फॉर्मेट सेल का डायलॉग बॉक्स। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है नंबर और ये दिया हुआ है डेसिमल प्लेसेस, इसमें आपको टू बाय डिफॉल्ट होता है, आपको इसे कर देना है जीरो और नीचे आपको करना है ओके पे क्लिक। तो ओके पे क्लिक करने के बाद जितने भी आपके नंबर है वो सभी एक बार में शो कर देंगे और इसके अंदर अगर आप और भी नंबर टाइप करते हैं तो ये एरर आपका नहीं आएगा जो भी आ रहा था। आप यहाँ डबल क्लिक करिए, ये देखिए सभी नंबर आपका एक बार में ही शो हो जाएगा। तो है ना कमल का ट्रिक है। ट्रिक नंबर फोर है दोस्तों, excel के किसी भी कॉलम में जितनी इसकी विड्थ दी हुई है अगर उससे ज़्यादा कोई आप टेक्स्ट टाइप करते हैं या फिर कोई नंबर टाइप करते हैं तो वो आपका हाइड हो जाता है, पूरा एक बार में शो नहीं करता।
शो करने के लिए आप इसे यहाँ पर ऑटो फिट करते हैं इस तरीके से, यहाँ पर डबल क्लिक करते हैं या फिर शॉर्टकट की भी इसकी होती है। मान लीजिए आपको 100, 200, 500 कॉलम में अगर काम करना होगा और सभी में आपको बड़े बड़े नंबर टाइप करने हैं या फिर टेक्स्ट टाइप करना है तो आपको हर कॉलम में बार बार ऑटो फिट करना पड़ेगा। लेकिन क्या कोई ऐसा तरीका है कि हम किसी भी कॉलम में टेक्स्ट टाइप करें तो वो ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाए, हमें बार बार उसकी विड्थ बढ़ाने की जरूरत ना पड़े? तो जी हाँ दोस्तों, उसका एक ट्रिक है। आपको करना क्या है, जिस सीट में आप ऑटो फिट करना चाहते हैं उस सीट के नाम पर आपको राइट क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे मैं नाम टाइप किया हुआ है फिट ऑटो, आपको राइट क्लिक करना है और इसमें आपको जाना है व्यू कोड में। ठीक है, जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपको सामने यहाँ पर हो जाएगा Microsoft Visual Basic for application. ये एक अलग से पेज है, इसमें यहाँ पे दिया हुआ है जनरल, आपको इस पर क्लिक करना है और वर्कशीट आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है सेल्स डॉट इंटायर कॉलम। ठीक है, ये देखिए इंटायर कॉलम आ गया। अगर यहाँ पे लिस्ट में आ जाए तो आप यहाँ पे टैब की प्रेस करेंगे तो ये पूरा एक बार में आ जाएगा। और फिर आपको लगाना है डॉट और यहाँ पे कर देना है ऑटो फिट। ये देखिए यहाँ पे दिया हुआ है ऑटो फिट नीचे, इस पे मैंने क्लिक कर दिया। बस आपको इतना ही करना है और इस वाले पोज को आपको कर देना है क्लोज। क्लोज करने के बाद जो भी आपने यहाँ पे पहले से टाइप किया हुआ है आप इसे एक बार कर लीजिए। इसके बाद आप जो भी यहाँ पे टाइप करेंगे दोबारा से आपको ऑटो फिट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे यहाँ पे दे दिया मैंने बैंक नेम से, ये देखिए, और इंटर किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑटो फिट हो गया। यहाँ पे इसकी मैंने विड्थ नहीं बढ़ाया है, नाम के अकॉर्डिंग जो हमारी कॉलम की जो विड्थ है ये ऑटोमेटिक बढ़ गया। ट्रिक नंबर फाइव पे दोस्तों, excel में काम करते समय कभी-कभी हमें कुछ ऐसे नंबर मिलते हैं जिसमें नेगेटिव होता है और पॉजिटिव होता है, तो हमें नेगेटिव को अलग से हाईलाइट करना है और पॉजिटिव को अलग से हाईलाइट करना है। तो करने के लिए हम यहाँ पर कंडीशनल फॉर्मेटिंग का यूज करते हैं। लेकिन दोस्तों क्या कोई ऐसा तरीका है कि बिना कंडीशनल फॉर्मेटिंग का यूज किए हम नेगेटिव नंबर को और पॉजिटिव नंबर को अलग से हाईलाइट कर सकें? तो जी हाँ, एक तरीका है। आपको यहाँ पर सभी डाटा को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल वन की प्रेस करना है, इसमें आपको यहाँ पे जाना है कस्टम में और इसमें आपको टाइप करना है एंगल ब्रैकेट। ये देखिए, और जैसे यहाँ टाइप कर दिया मैंने कलर टेन, कलर टेन एक ग्रीन कलर का कोड है। ये जो मैंने यहाँ पे टाइप किया कलर टेन, इसका मतलब है ग्रीन कलर है, और एंगल ब्रैकेट क्लोज कर दिया। इसके बाद यहाँ पे जीरो लगा करके लगा दिया मैंने सेमी कॉलन। तो ये हो गया पॉजिटिव के लिए, यानी कि जीरो से लेकर के जो भी प्लस में नंबर है वो सभी ग्रीन कलर में हो जाएगा। और दोबारा से मैंने एंगल ब्रैकेट स्टार्ट किया और इसमें टाइप कर दिया मैंने रेड, एंगल ब्रैकेट क्लोज करके और टाइप कर दिया माइनस जीरो और लास्ट में लगा दिया सेमी कॉलन। तो ये हो गया नेगेटिव के लिए। बस इतना करना है और ओके पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पे देखेंगे जितने भी यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव नंबर थे, पॉजिटिव में हो गया ग्रीन कलर और नेगेटिव में हो गया रेड कलर है। ट्रिक नंबर सिक्स है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन कॉलम यहाँ पर टाइप किया हुआ है, जिसमें कि पहला कॉलम है एम्प्लॉय नेम का, दूसरा एड्रेस का और तीसरा कॉन्टैक्ट का।
तो मैं इस excel सीट पे काम करता हूं तो मुझे पता है कि एम्प्लॉय नेम में यहाँ पे फुल नेम टाइप करना है जितने भी एम्प्लॉय हैं, और एड्रेस में उनका कंप्लीट नाम टाइप करना है, पूरा कंप्लीट एड्रेस है। और कॉन्टैक्ट नंबर में अगर किसी दूसरे कंट्री का एम्प्लॉय है तो उसका जो मोबाइल नंबर होगा उसमें कंट्री कोड डिफरेंट होगा, तो कंट्री कोड के हिसाब से हमें यहाँ पे नंबर टाइप करना है। तो अगर मैं इस सीट को किसी दूसरे को देता हूँ तो उसको कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे फुल नेम टाइप करना है कि first name, last name, middle name और एड्रेस में क्या देना है, सिटी देना है, स्टेट देना है कि फुल नेम टाइप करना है। दोस्तों जिस कॉलम के अंदर जो भी यहाँ पे टाइप करना है उस सेल पे क्लिक करते ही वहाँ पे एक मैसेज आ जाए कि इसमें आपको क्या टाइप करना है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने यहाँ पे सभी कॉलम को सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पे चला गया मैं डाटा टैब में और इसमें यहाँ पे दिया हुआ है डाटा वैलिडेशन से, इसमें यहाँ पे डाटा वैलिडेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पर दिया हुआ है इनपुट मैसेज, मैंने इस पर क्लिक किया और ये दिया हुआ है टाइटल। तो टाइटल में यहाँ पर मैं अभी एम्प्लॉय नेम वाले कॉलम में ये मैसेज दिखाना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया एम्प्लॉय नेम, ठीक है, ये मैं यहाँ पे शॉर्ट में टाइप कर देता हूँ। और इनपुट मैसेज में क्या दिखाना है तो मैंने यहाँ पे दिखा दिया प्लीज एंटर फुल नेम, ठीक है, ये मैंने टाइप कर दिया please enter full name of employee, ठीक है, ये मैंने शॉर्ट में टाइप कर दिया और यहाँ से कर दिया मैंने ओके। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे किसी भी सेल पे क्लिक करूँगा तो नीचे यहाँ पे एक मैसेज आएगा please enter full name of employee. ऐसे ही यहाँ पे एड्रेस है तो एड्रेस के लिए भी हम यहाँ पे मैसेज दिखा सकते हैं। फिर यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट नंबर है इसके लिए भी यहाँ पे हम मैसेज दिखा सकते हैं। दोस्तों है ना कमाल का ट्रिक है। ट्रिक नंबर सेवन है दोस्तों, excel में आपके पास बहुत बड़ा डाटा है, जी हाँ बहुत बड़ा डाटा है, और इस डाटा में अगर आपको रो कॉलम सेट करना होगा बिल्कुल स्टार्टिंग से, जैसे मान लीजिए मुझे यहाँ से एक से लेकर के हंड्रेड तक मुझे रो सेलेक्ट करना है, ठीक है, और सभी कॉलम को, तो कॉलम तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब रो सेलेक्ट करने के लिए मुझे यहाँ पे नीचे की ओर ड्रैग करना पड़ेगा और ये फिक्स भी नहीं है कि ये हंड्रेड तक जाएगा, ये बार बार ऊपर नीचे हो जाता है। यहाँ पे मैनुअली हमें यहाँ पे सेट करना पड़ता है कि हमारा हंड्रेड नंबर कहाँ पे दिया हुआ है। दोस्तों इस तरीके से आपके साथ अगर प्रॉब्लम आती है तो मैं आपको यहाँ पे एक ट्रिक बताता हूँ जिसका यूज करके आप एक बार में जितने रो जितने कॉलम को आपको सेट करना है आप सेट कर सकते हैं। सिर्फ आपको यहाँ पर जो ये जो पहला रो दिया हुआ है, पहला रो पहला कॉलम यानी कि ए वन, आपको इस पर क्लिक कर देना है और ये दिया हुआ है नेम बॉक्स, इसमें क्लिक करना है। ए वन तो हमारा पहला रो पहला कॉलम है, तो टोटल मैंने यहाँ पे काम किया हुआ है जी वाले कॉलम तक। तो यहाँ पे कॉलम लगा करके, ठीक है, कॉलन जो डबल बिंदु होता है उसे बोलते हैं कॉलन। इसके बाद आप किस कॉलम से किस रो तक सेलेक्ट करना है उस कॉलम का नाम यहाँ पे टाइप कर दीजिए। मुझे जी वाले कॉलम को सेलेक्ट करना है तो मैंने यहाँ पे जी टाइप कर दिया और रो आपको कहाँ तक चाहिए, मुझे चाहिए हंड्रेड तक, तो यहाँ पे टाइप कर देता हूँ मैं हंड्रेड। और जैसे मैं इंटर करूंगा जिस कॉलम का मैं नाम दिया था वहां तक ये सिलेक्ट हो गया और नीचे यहाँ पर हंड्रेड तक सिलेक्ट हो गया। ये देखिए ये हंड्रेड रो है, यहाँ पर सीएल नंबर हमारा नाइन्टी नाइन है लेकिन रो नंबर हमारा हंड्रेड है। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि कितना इंपॉर्टेंट हमारा ये ट्रिक है। ट्रिक नंबर एट है दोस्तों, excel में किसी भी कॉलम जब आप नाम टाइप करते हैं तो नाम टाइप करने के बाद उसके कॉलम की अगर विड्थ कम है तो नाम आपका पूरा शो नहीं करेगा। अभी मैंने पहले एक बताया था अभी ट्रिक ऑटो फिट कॉलम विड्थ का, लेकिन वो मैंने आपको बताया था वीबीए कोड के ज़रिए। लेकिन मैं आपको एक ट्रिक और बताता हूँ, जिसका यूज़ करके आप सिर्फ़ एक क्लिक से सभी कॉलम की विड्थ को आप एक बार में एडजस्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे देखिए, जो पहला हमारा कॉलम दिया हुआ ए और यहाँ पे जो पहला रो दिया हुआ वन, इसके बीच में आपको यहाँ पे क्लिक करना है और किसी भी कॉलम के बीच में आप यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो जितने भी कॉलम यहाँ पे दिए हुए हैं, सभी कॉलम की जो विड्थ है कंटेंट के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। ये देखिए, सभी कॉलम का विड्थ जो हमारा है, ये यहाँ पे ऑटोमेटिक फिट हो गया। ट्रिक नंबर नाइन है, दोस्तों excel में काम करते समय रो कॉलम लाने के लिए आप शॉर्टकट की ज़रूर यूज़ करते होंगे, लेकिन शॉर्टकट की यूज़ करने से क्या होता है, एक बार देखिए, मैं यहाँ पे कंट्रोल स्पेस कंट्रोल प्लस कर दिया, ये कॉलम की शॉर्टकट की है तो एक कॉलम यहाँ पे आ गया। अगर मुझे यहाँ पे दो कॉलम और चाहिए तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस की प्रेस करूंगा, ये देखिए यहाँ पे तीन कॉलम लाने के लिए मैंने चार शॉर्टकट की यूज किया, कंट्रोल स्पेस और कंट्रोल प्लस को तीन बार। लेकिन दोस्तों मैं आपको तरीका बताता हूँ जिससे आप सिर्फ एक बार में ही जितने कॉलम आपको चाहिए उतने कॉलम आप ला सकते हैं और जितने रो आपको चाहिए उतने रो आप यहाँ पे ला सकते हैं। आपको करना क्या है, जैसे मान लीजिए मुझे क्वांटिटी वाले कॉलम से पहले तीन कॉलम चाहिए तो यहाँ पे मैं तीनों कॉलम को सेलेक्ट कर लूंगा और जैसे मैं कंट्रोल प्लस की प्रेस करूंगा सिर्फ एक शॉर्टकट की से यहाँ पे तीन कॉलम आ गया। ऐसे ही इन तीनों कॉलम को डिलीट करना होगा तो मैंने यहाँ पे सेट कर लिया और कंट्रोल माइनस से इसे डिलीट कर दिया। अगर हमें यहाँ पे रो लेके आना होगा तो मैं यहाँ पे तीन रो को सेलेक्ट कर लेता हूँ या फिर जितने भी चाहिए, मैंने यहाँ पे पांच रो सेलेक्ट कर लिया और कंट्रोल प्लस की प्रेस किया। एक ही शॉर्टकट की है रो और कॉलम के लिए, तो आप यहाँ पे सकते हैं पांच रो यहाँ पे इंसर्ट हो गया। ऐसे ही इसे डिलीट करने के लिए इन सभी को सेलेक्ट करना है और कंट्रोल माइनस की प्रेस कर देना है, तो सभी रो यहाँ पे एक बार में डिलीट हो गए। ट्रिक नंबर टेन है दोस्तों, excel में आपके पास कोई डाटा है जो काफ़ी बड़ा है और आपको यहाँ पे डाटा के बीच में जहाँ से जहाँ तक आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से सेलेक्ट कर रहा हूँ तो ये मैनुअल हो गया। अगर आपको ऑटोमेटिक करना होगा तो आप यहाँ पे कहीं भी क्लिक कर दीजिए, सिर्फ कंट्रोल जी प्रेस करिए, आपके सामने ओपन हो जाएगा गो टू, और नीचे यहाँ पे दिया हुआ रेफरेंस है, इसमें आपको जहाँ से जहाँ तक सेलेक्ट करना होगा। जैसे यहाँ पे दिया मैंने बी टू से लेकर के मुझे सेलेक्ट करना है एफ ट्वेंटी तक और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दिया, तो जो रेफरेंस हमने यहाँ पे दिया हुआ है वो सेल यहाँ पे हमारा सेलेक्ट हो गया। देखिए यहाँ पे बी टू से लेकर के और नीचे हमारा सेलेक्ट हुआ है बी ट्वेंटी तक, ये देखिए ट्वेंटी रो है। तो मेनू आपको सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, आप ऑटोमेटिक भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। तो आज का वीडियो आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और कंप्यूटर में हमेशा कुछ नया सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर दें। मिलते हैं एक नए वीडियो में। थैंक्स।